किसान साथियों नमस्कार। आज हम इस वीडियो में इसबगोल की फसल में चौड़ी पत्ती वाली खरपतवार का पूरी तरह से सफाया करने वाली दवा की चर्चा करेंगे। इस दवा का उपयोग आप पतली पत्ती वाली सभी फसलों में कर सकते हैं। साथियों, खरपतवार पर काबू करने का सबसे बढ़िया, आसान व हानि रहित तरीका तो ये है कि फसल की बुआई से पहले ही पेंडीमेथलिन जैसी kharpatvarnashakdava का इस्तेमाल कर लिया जाए। पर हमारे यहाँ पर देखा जाता है कि दूसरी सिंचाई के बाद जब खरपतवार फसल को पूरी तरह से ढक चुकी होती है तब दवा का उपयोग किया जाता है। खरपतवार बड़ी होने पर उसे नष्ट करने के लिए अधिक दवा का इस्तेमाल करना पड़ता है, जिससे फसल को काफ़ी नुकसान उठाना पड़ता है। वे फसल की वृद्धि सात से पंद्रह दिनों तक रुक जाती है। पंद्रह दिन की इस देरी वे दस से पंद्रह प्रतिशत पौधे दवा के हाई डोज से नष्ट होने के कारण उत्पादन में पंद्रह से पच्चीस प्रतिशत तक की कमी देखी जाती है। अतः दवा का उपयोग पहली सिंचाई के समय कर लेना चाहिए, जिससे खरपतवार उगते ही नष्ट हो जाए। साथियों, आज मैं उस kharpatvarnashakdava की चर्चा कर रहा हूं जिसका हमने पिछले वर्ष इसबगोल की फसल में उपयोग किया था। उस दवा का शानदार रिजल्ट मिलने के कारण ही मैं ये वीडियो बना रहा हूं, ताकि किसान भाइयों को सही दवा से हंड्रेड परसेंट फ़ायदा मिल सके। पिछले साल भी मैंने इसका वीडियो बनाया था, जिसे मैं एंड स्क्रीन पर दे रहा हूं, आप उसे अवश्य देखें। इस दवा का नाम ओक्सीफ्लो है। इसका टेक्निकल नेम ओक्सीफ्लोरफेन 23.5% ईसी है। इस दवा का उपयोग पतली पत्ती वाली फसलों जैसे इसबगोल, सौंफ, जीरा, प्याज व लहसुन में किया जाता है। इस दवा से चौड़ी पत्ती वाली घास जैसे बथुआ व भाभरा आदि का मात्र सात दिनों में कम्प्लीटली सफाया हो जाता है। चौड़ी पत्ती वाली घास के साथ साथ रबी की सीजन में उगने वाली कुछ पतली पत्ती की घास भी नष्ट हो जाती है। इस दवा से दूब, मोथा व कुश आदि स्थायी खरपतवार नष्ट नहीं होती है। आपको ये दवा चौड़ी पत्ती वाली घास को ध्यान में रखते हुए काम में लेनी है। ओक्सीफ्लो दवा का उपयोग 100 एम एल प्रति एकड़ किया जाता है। अगर खरपतवार की लंबाई 6 इंच से ज़्यादा हो तो इस दवा का 120 से 150 एम एल प्रति एकड़ उपयोग किया जा सकता है। इससे अधिक दवा का उपयोग फसल को नुकसान पहुंचा सकता है। इस दवा को 500 लीटर पानी में घोलकर काम में लेना है। दवा का स्प्रे सिंचाई के बाद ही करना है। दवा का स्प्रे शाम के समय करने पर बहुत ही अच्छा परिणाम मिलता है। अगर आप छोटा स्प्रे पंप काम में लेते हैं तो प्रति पंप तीन से चार एम एल दवा का उपयोग करना है। ये बहुत ही शक्तिशाली दवा है, जिसके मात्र 100 एम एल के पैक से एक एकड़ खेत में खरपतवार का सफाया हो जाता है। अतः स्प्रे करते समय दवा की मात्रा का विशेष ध्यान रखना है। यह दवा 100, 200, 500 एम एल व एक लीटर के पैक में आती है। इस दवा की कीमत एक हज़ार रुपये प्रति लीटर के लगभग रहती है।
अगर आपको ऑक्सीफ्लो दवा स्थानीय बाजार में न मिले तो ओक्सीफ्लोरफेन 23.5% ईसी टेक्निकल नाम वाली अन्य दवाएं जैसे ऑक्सीफ्लोर, ऑक्सीकिल, ऑक्सीरिच, गोल, ऑक्सीसिक या ऑक्सीबॉन्ड ब्रांड नेम वाली कोई भी दवा खरीद सकते हैं। अगर आप इस दवा का उपयोग पहली सिंचाई के समय करते हैं तो समय पर खरपतवार नष्ट हो जाती है। सही समय पर खरपतवार के नष्ट होने से फसल की वृद्धि व विकास की रफ्तार दो गुनी हो जाती है, जिससे उत्पादन अच्छा मिलता है और बीज की गुणवत्ता में भी सुधार देखने को मिलता है। अगर आपको मेरे द्वारा दी गई जानकारी उपयोगी लगे तो इसी प्रकार के वीडियो देखने के लिए Green Rajasthan यूट्यूब चैनल को सब्सक्राइब अवश्य करें। वीडियो में अंत तक बने रहने के लिए आपका शुक्रिया, बहुत बहुत धन्यवाद।